इवासियों के नाम से बोट लेकर के राज में उन्होंने सरकार बनाई लेकिन आज वास्तों में सरकार को किन लोगों ने किन लोग चला रहे हैं आज तो राज में लुटे रहा है, विचोलिया है, दलाल है, ये सारे लोग मिलकर के इस राज की सरकार को चला रहे और राज में सब कुछ खने इस संपदा को लूट रहे है यहां तक कि नदी का बालू भी लोगों ने नहीं छोड़ा है और हालत इस प्रदेश में ऐसी है, इस शेत्र में भी ऐसी है कि अब नदी में बालू भी नहीं बचा, अब गाओं घरों में अब घर बनाने के लिए भी लोगों को बालू उपलब्द नहीं हो रहा है आज कानून ब्यवस्ता की सिति पहले ही काफी चर्चा हो चुकी है और इसलिए मैं उशोर नहीं चर्चा कर रहा हूँ कि कानून ब्यवस्ता तो बत्तर से बत्तर हो गई है मा बहने यहां सुराचित नहीं है और राज में चारों दरब गो तसकरी हो रही है और राज के मुखमंत्री पुलीसों को कहते ही अपने दावरे में कि पुलीस को ये गवय को ले जाने वालों को पकड़ धकड़ नहीं करेंगे उनके ओपर केस नहीं करेंगे कि आज राज अनि लुटेरों का अड़ा बन चुका है और इसलिए मैं आखरी में देश के ग्रिह मंत्रे जिसे मैं जरूर विनम्र प्राटना करता हूँ जारखन की जनता की ओर से मैं कर रहा हूँ जो कि जिस प्रकार से आपके नहत्युत में देश के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी के नहत्युत में आज इस देश में चैहें तीन सो सत्तर हो चैहें राम मंदिर हो चैहें बहुत सारे जैन आउर्थिस्ट की समस्या का आप सबने मिलकर के समस्या क्या आप दोनों ने मैं कहूंगा कि इस राज में जो आज लुटेरी सरकार है उस सरकार से आप हमें निजाद दिलावे यही निवेदन और यही अपील करके मैं अपनी बातों को समाप्त करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद जैन जैजहारखन जोहार